हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका Mighty Study की एक और नई वीडियो में। तो दोस्तों यहाँ पर UP polytechnic entrance exam student के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट खबर है कि आपकी जो ऑनलाइन काउंसलिंग होगी वो 30 सितंबर से शुरू हो जाएगी। तो इसके बारे में जो आपका रिजल्ट आना है ऑफलाइन परीक्षा का, उसके बारे में पूरी चर्चा करेंगे और ऑनलाइन परीक्षा का आपका रिजल्ट आ भी गया है तो उसकी पूरी चर्चा करेंगे आज की वीडियो में। और काउंसलिंग के बारे में भी आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिएंगे उसके बारे में पूरी चर्चा करेंगे। तो आपको यहाँ पर देख सकते हैं कि ऑनलाइन परीक्षा की जो आंसर शीट है आपकी वो तेईस सितंबर को जारी की जाएगी। यहाँ पर सचिव जी ने बताया है कि ऑनलाइन प्रवेश परीक्षा की जो आंसर शीट है वो आपको 16 सितंबर को जारी कर दी गई है, ठीक है। और इसमें अगर ऑनलाइन परीक्षा वाली जो आंसर शीट आई है उसमें आपको कोई दिक्कत होती है या कोई आपत्ति है तो वो आप 19 सितंबर की शाम 5 बजे तक आप ऑनलाइन शिकायत को दर्ज करा सकते हैं। इसके साथ साथ ऑफलाइन परीक्षा की आंसर शीट है आपको 23 सितंबर को जारी होगी और इसकी जो 26 सितंबर तक आपत्ति दर्ज कराई जा सकती है। इसके साथ साथ आपको 28 सितंबर को परिषद की वेबसाइट पर प्रवेश परीक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। तो दोस्तों ये रही आपकी परीक्षा के बारे में पूरी चर्चा। इसके साथ बाद अब बात आती है यहाँ पर काउंसलिंग के बारे में। तो दोस्तों काउंसलिंग के बारे में बताना चाहेंगे कि पॉलिटेक्निक में प्रवेश के लिए पहली बार होने जा रही ऑनलाइन काउंसलिंग 30 सितंबर से यहाँ पर आपकी शुरू होगी। तो इसमें दोस्तों बताना चाहेंगे कि संयुक्त प्रवेश परीक्षा परिषद के सचिव एस के बैस जी ने बताया है कि काउंसलिंग में भाग लेने के लिए छात्रों को सबसे पहले विभाग की वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन करना होगा और इसके साथ साथ रोल नंबर और पासवर्ड की मदद से लॉगिन लॉगिन कर काउंसलिंग शुल्क भरना होगा, ठीक है। और इसके बाद रजिस्ट्रेशन के बाद छात्र अपनी रैंक और पसंद से कॉलेज चुन सकते हैं। और यहाँ पर जो शॉर्ट लिस्ट किए जाएंगे, जो शॉर्ट लिस्ट किए गए उम्मीदवारों को सीट आवंटन प्रक्रिया के दिन, यहाँ पर जब सीट आवंटन की जाएगी उस प्रक्रिया के दिन आपको हाई स्कूल और इंटर, हाई स्कूल इंटर की मार्कशीट और प्रमाण पत्र, ठीक है, और एडमिट कार्ड, इसके साथ साथ स्कोर कार्ड और एड्रेस प्रूफ और आईडी और दो पासपोर्ट फ़ोटो और मूल दस्तावेजों और फोटोकॉपी को साथ में लेकर आना होगा जिस दिन आपका सीट आवंटन होगा। तो दोस्तों यहाँ पर ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है, तो ये सभी डॉक्यूमेंट को आप अपने तैयार रखिएगा, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि इन्फॉर्मेशन आपके लिए हेल्पफुल लगी होगी। तो जो भी दोस्त पॉलिटेक्निक स्टूडेंट हैं वो हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं और सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। यहाँ पर आपको बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट, सभी अपडेट मिलेंगी और एक और अपडेट आपके लिए आने वाली है, तो बने रहिएगा हमारे साथ, ठीक है। और यहाँ पर सभी क्लासेस आपको फ्री में प्रोवाइड कराई जाती हैं। फिर मिलते हैं किसी नई जानकारी से, तब तक के लिए धन्यवाद। आप चैनल पर विजिट करते रहिए, यहाँ पर आपको टोटल इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी।